अभी कुछ टाइम पहले मार्वल ने 2021 में आने वाली कौन-कौन सी वो मूवीज के ऊपर काम कर रहा है या कौन-कौन सी मूवीज आएंगी इसके बारे में एक वीडियो अपलोड की थी यूट्यूब के ऊपर। वहां पर उन्होंने सारी मूवीज के नाम बताए थे, कुछ एक के हमें थोड़े बहुत स्क्रीनशॉट हमें देखने को मिले थे वहां पर। और सेम टू सेम उसी लाइन के ऊपर चलते हुए NetflixIndia ने भी ऐसा ही कुछ काम करने की कोशिश की है। उन्होंने एक लिस्ट जारी की जो 2021 में मूवीज हमारे सामने आने वाली है। अब एक बात बताओ यार, NetflixIndia, स्पेसिफिक NetflixIndia से बात कर रहा हूं कि यार तुमने आज तक कंटेंट दिया कौन सा ढंग का है यार। तुम्हारे ओटीटी प्लेटफॉर्म पे जाके देख लो, जो NetflixIndia वाले ओटीटी प्लेटफॉर्म की बात कर रहा हूं, उस पे यार इतनी वाहियात, इतनी घटिया प्रोपेगेंडा और कंट्रोवर्शियल मूवीज पड़ी हैं, सीरीज पड़ी हैं, जिनको देखने से पहले मतलब डर लगता है कि यार इसको देखे या ना देखे टाइम खराब और हो जाएगा। और मैं स्पेसिफिक और करूं इस चीज को कि भी हिंदी कंटेंट की, अगर मैं स्पेशली सिर्फ और सिर्फ हिंदी कंटेंट की बात करूं, साउथ इंडिया का जो कंटेंट है यार वो तो बहुत उम्दा लेवल का होता है, उसको तो साइड में रखो यार, मैं तो उसकी बिल्कुल भी बात नहीं कर रहा, हिंदी कंटेंट की बात कर रहा हूं। जिस तरीके का कंटेंट लेके आते हैं, और केवल इस पे नेटफ्लिक्स पे ही नहीं, अमेज़न के ऊपर देख लो या और बाकी ऑल्ट बालाजी जैसे, जिसे वो सॉफ्ट पोर्न की एक साइट है उसके ऊपर देख लो, इतनी घटिया, इतनी वाहियात, कंट्रोवर्शियल, बोगस कहानी और इतना घटिया कंटेंट वो छापते हैं और खुद का भी नहीं होता है यार, वो तो कॉपी पेस्ट करके मारते हैं। अब मैं ये प्रेडिक्ट नहीं कर रहा हूं कि ये जो मूवीज इन्होंने दिखाई है, जो लिस्ट जो इन्होंने दिखाई कि वो खराब होंगी या अच्छी होंगी, वो तो देखो यार जब मूवी आएगी या जो भी ये सीरीज है जो भी आएंगी तब पता चल जाएगा, जब टाइम आएगा कि जो रिलीज हुई है कैसी हैं, अच्छी हैं, बुरी, तब वहां पता कर लेंगे। लेकिन यार डर तो लगता है ना कि इन्होंने कौन सा अच्छा काम किया जो इन्होंने छाती चौड़ी करके ऐसे लिस्ट जारी कर दी कि हाँ देखो ये ये मूवी आने वाली है। अबे भाई साहब वो इंसान अच्छा लगता है कि हाँ उसने टॉप कर रखा है और वो हमें बताए कि हाँ देखो मैं ये उपलब्धियां करने वाला हूँ। अबे तुमने ढंग की आज तक कोई मूवी या सीरीज नहीं निकाल ली और तुम लिस्ट ऐसे चौड़े होके निकाल रहे हो। अब ऐसा नहीं है कि यार मैं बुराई कर रहा हूँ, ऐसे बोलोगे यार इतनी तो बुराई कर दी, अरे नहीं मैं बुराई नहीं कर रहा हूँ यार, जो इन्होंने कंटेंट दिखाया है मैं तो उसी के अकॉर्डिंग बात करूंगा ना यार, कम से कम अपना रिकॉर्ड तो चेक कर ले पीछे वाला। और मैं नेगेटिव नहीं हूँ यार, नेगेटिव इन लोगों ने बना दिया है, कमबख्तों ने ऐसा कंटेंट दिखाया है कि यार मतलब यकीन ही उठ गया है कि हाँ ये अच्छा, वो भी हिंदी कंटेंट अच्छा लेकर आ जाएंगे। उसमें फिर से ये लगता है कि यार प्लीज इसके अंदर कोई प्रोपेगेंडा ना हो, सिर्फ और सिर्फ इन्होंने एक एंटरटेनमेंट के तौर पे यहाँ पे काम किया हो यार प्लीज यार, ऐसा मतलब दुआ करने लग जाता हूँ, कोई मूवी खासकर हिंदी कोई मूवी देखता हूँ या हिंदी कोई सीरीज देखता हूँ तो पहले ही हाथ जोड़ लेता हूँ यार प्लीज इसके अंदर कोई भी कंट्रोवर्शियल चीज ना हो, कोई भी प्रोपोगंडा इसके अंदर ना हो, केवल एंटरटेनमेंट के ऊपर इन्होंने काम किया। बट नहीं मिलता ना इनको, तो एंटरटेनमेंट का ई तक नहीं पता, कॉपी पेस्ट करने के अलावा इनके पास और कोई काम नहीं है, और कॉपी पेस्ट करेंगे उसमें अपनी घटिया मानसिकता इन्होंने घुसेड़नी घुसेड़नी होती है। अब देखो इतनी बातें हो गई हैं, अब बात कर लेते हैं कि NetflixIndia ने कौन कौन सी मूवीज जो 2021 में आने वाली हैं उनकी बात की है, तो देखते हैं। तो जो सबसे पहले इन्होंने मूवी दिखाई है वो है Ajeeb Daastaans, जिसे डायरेक्ट करने के लिए चार लोग आए हैं। अब देखो यार इतना नाम तो मैं नहीं लूंगा, इनके कास्ट भी बहुत ज्यादा है, वो आप लोग इसकी स्क्रीन के ऊपर आ रहे हैं, आप आसानी से देख सकते हो, बेशक पॉज करके देख लो, नाम पढ़ लो, वो तुम्हारी इच्छा है। और जो सेकंड मूवी है उसका नाम है Bulbul Tarang, मूवी है या सीरीज है वो तो मुझे नहीं पता, और इसको डायरेक्ट किया है Shree Narayan Singh ने। और इसकी इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि इसके अंदर है Sonakshi Sinha, क्योंकि काफी टाइम हो गया इनकी कोई मूवीज या कुछ भी नहीं आया, तो एटलीस्ट एक मूवी के अंदर ये देखने को मिल रही हैं। अब देखते हैं कि इन्होंने क्या गुल खिलाए हैं या फिर कैसी एक्टिंग की है, कैसी इसमें कहानी रहने वाली है, वो तो आने वाला टाइम ही बताएगा। थर्ड नंबर पे जो मूवी है उसका नाम है Dhamaka, जिसका हाल फिलहाल में एक टीजर रिलीज हुआ है, जिसको डायरेक्ट किया है Ram Madhvani ने, जिसके अंदर कास्ट है Kartik Aaryan, Mrunal Thakur और बाकी अन्य कलाकार। अब देखने वाली बात है, देखो इन्होंने जो एक छोटा सा एक जो टीजर दिखाया है एक मिनट का, उसके अंदर जैसी परफॉर्मेंस दिखाई गई है Kartik Aaryan की, वो काफी कमाल की लगी मुझे। और इसके अलावा है Haseen Dillruba, Jaadugar, Jagame Thandhiram. I hope so मैंने ये नाम सही से लिया, मुझे माफ करना अगर मैं ये नाम सही से नहीं प्रोनाउंशिएट कर पाया हूँ, मुझे नहीं पता यार इसको प्रोनाउंशिएट कैसे करते हैं। और इसका भी टीजर कुछ टाइम पहले दिखाया गया, जिसमें Dhanush सर बहुत ज्यादा डैशिंग अवतार में आपके सामने आए, मतलब उनका लुक मुझे काफी ज्यादा पसंद आया। और इसके बाद आती है Meenakshi Sundareshwar, Milestone, Navarasa, Navarasa शायद यही नाम है, Pagglait, Penthouse. अब Penthouse से मुझे काफी उम्मीदें हैं क्योंकि इसको डायरेक्ट किया है अब्बास मस्तानी और इसके अंदर कास्ट है बॉबी देओल और अर्जुन रामपाल। तो बेशक उम्मीदें होंगी ना, बड़े बड़े कलाकार आ रहे हैं तो इनसे तो ज्यादा ही एक्सपेक्टेशन लगा लेते हैं कि यार इन ये क्या करने वाले हैं, कैसी मूवी होने वाली है, क्या कहानी होने वाली है, बेशक इनसे एक्सपेक्टेशन बढ़ जाती है। अब मैं अपनी पर्सनली बात करूं कि मुझे सबसे ज्यादा किस मूवी का वेट है, वो है Sardar Ka Grandson मूवी के बाद मूवी की जिसका आने वाली है, जिसके अंदर भाई साहब expression less Kapoor, I mean Arjun Kapoor है। भाई साहब क्या एक्टिंग करता है ये इंसान, मतलब कोई सामने इसके मर गया हो तो सेम एक्सप्रेशन, कोई जिंदा हो गया हो सेम एक्सप्रेशन, कोई प्यार कर रहा हो सेम एक्सप्रेशन, कोई इसको मार रहा हो सेम एक्सप्रेशन। भाई साहब कला चाहिए होती है एक्सप्रेशन सेम रखने की, <laughs> इतनी जबरदस्त एक्टिंग इंसान करता है। तो expression less Kapoor, I mean Arjun Kapoor की एक्टिंग देखने के लिए मैं बेताब हूं और मुझे सबसे ज्यादा इंतजार ही इसी मूवी का है। जो लास्ट मूवी इसमें दिखाई गई The Disciple. अब देखो आने वाले वक्त ही बताएंगे कि ये मूवीज कितनी अच्छी होने वाली है, हिट होने वाली है, फ्लॉप होने वाली है। आप लोग क्या सोचते हैं इन मूवीज के बारे में, तो प्लीज कमेंट करना और अपनी राय व्यक्त कर देना। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।